हेलो और वेलकम तो इस चैनल टेकनिकल ग्यान तो आज का जो कंटेंट होने वाला है that is related to अगर आप कोई भी दोस्त अगर कोई भी स्टोडी शेयर करता है या कोई भी फोटो अपलोड करता है तो जो नोटिफिकेशन्स आता है ना उसको कैसे आप बंद कर सकते हो या प्रिव करने वाला हूँ इस वीडियो पर तो पहले आपको क्या करना पड़ेगा बहुत सिंपल प्रोसेस है कोई प्रॉब्लेम नहीं है तो आपको पहले कोई भी फेस्बुक एप में जाना पड़ेगा में फेस्बुक एप भी चलेगा या फेस्बुक लाइट भी चलेगा तो मैं facebook light से करता हूँ तो उसके बाद एकदम अपने profile में जाना पड़ेगा और आपको settings में जाना पड़ेगा थोड़ा सा नीचे आकर settings में दबाना पड़ेगा दबाने के बाद थोड़ा सा नीचे scroll करना पड़ेगा जहाँ पे notification settings लिखा है उसपे click करना पड़ेगा click करने के बाद थोड़ा सा नीचे आना पड़ेगा जहाँ लिखा है update from friends तो उसपे click करना पड़ेगा तो ऐसा एक आपको interface दिख जाएगा और एक example दिया है मतलब कोई भी friend अगर कोई status अप्लोड करता है या कोई photo upload करता है या कोई story share करता है तो notifications आता है notifications आने के लिए कुछ time पे आपको problem भी हो सकता है तो notifications prevent करना चाहिए तो अगर आप prevent कर सकते हो तो बहुत अच्छा है तो ऐसा ही process करके आपको करना पड़ेगा मतलब अगर आप इधर एक option दिया है allow notifications on facebook उस पर click करना पड़ेगा simple disable करना पड़ेगा click करने के बाद तो ऐसा करके allow notifications on facebook disable हो गया मतलब अभी आपको कोई दोस्त लोगों का कोई notifications मतलब अगर कोई status upload करता है या कोई story share करता है तो ऐसा notifications आपको नहीं आएगा मतलब एकदम बंद हो गया भी कर सकते हो तो यही process है simple कैसे आप notifications disable कर सकते हो facebook पे तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक शेर कमेंट और सब्सक्राइब सब्सक्राइब करना मत भूलिए और बेल आइकन पे क्लिक कीजिए क्योंकि इस चैनल पे टेक वीडियो आता है और फ्यूचर में भी आएगा और अगर आप बेल आइकन पे क्लिक कीजिएगा तो notifications आपके स्क्रीन पे एगदम फर्स्ट आएगा तो अब आपको यह पुरा content पसंद आया so till then take care and bye bye